नमस्कार, हर कहानी कुछ कहती है। आज की कहानी क्या कहती है? तो चलिए सुनते हैं शिवदत्त पांडे की लिखी कहानी मातृ हृदय। इज़राइल राष्ट्र में एक राजा ने शासन किया। उस राजा का सोलोमन नामक पुत्र था। वो अभी अल्प वयस्क ही था। एक बार वह अपने पलंग पर आराम से सो रहा था, तभी आकाशवाणी हुई, वत्स सोलोमन, हम तुमसे प्रसन्न हैं, तुम कोई इच्छित वरदान मांगो। राजकुमार ने सोचकर कहा, हे देवाधिदेव, यदि आप मुझसे संतुष्ट हैं तो मुझे बुद्धि दीजिए। समय बीतने पर सोलेमन अपने पिता के राज सिंहासन पर बैठा। राष्ट्र अध्यक्ष के पद पर उसने कुशलतापूर्वक शासन किया। अपने पिता की भांति वह भी न्यायप्रिय एवं जनप्रिय था। उसने बहुत ख्याति अर्जित की। एक दिन दिन के पहले पहर में परस्पर लड़ती हुई महिलाओं ने राजमहल में प्रवेश किया। सोलोमन को प्रणाम करके एक स्त्री ने कहा, हम पास के ही गांव में रहती हैं। हम दोनों ने एक एक बच्चे को जन्म दिया। दुर्भाग्य से इसका बेटा मर गया। इसने रात में मेरे नवजात बेटे को चुरा लिया। राजा ने कौतूहल से उस स्त्री को पूछा, क्या इसने तुम्हारे बच्चे का अपहरण किया है? पहली स्त्री ने राजा को प्रत्युत्तर दिया, मैं सो रही थी, ये चुपचाप मेरे पास आकर अपने मृत पुत्र को मेरी सैया पर कुशलता से रखकर मेरे सोए हुए शिशु को लेकर भाग गई। मुझे मेरा पुत्र दिला दीजिए। उसकी पूरी घटना सुनकर राजा ने दूसरी महिला से इस घटना की सत्यता के बारे में पूछा। उस स्त्री ने कहा, हे राजाधिराज, यह स्त्री झूठ बोल रही है। इसी ने मृत पुत्र मेरे पास छोड़कर मेरा जीवित पुत्र चुरा लिया है। राजा ने पहली स्त्री से कहा, सही बताओ, अन्यथा कारागार की सजा भुगतनी पड़ेगी। बारंबार कोमल हाथों से अश्रु प्रवाह को रोकती हुई, दीनहीन मुख और फटी हुई आंखों से पहली वाली ही घटना फिर से बताई। इस प्रकार परस्पर विपरीत कथन को सुनकर राजा ने मंत्रियों से सलाह मशविरा किया। मंत्रिमंडल भी चुप हो गया। राजा ने अपने सेवक को तलवार लाने का आदेश दिया। इसी बीच शिष्य जोर जोर से रोने लगा। तलवार हाथ में लेकर अपना निर्णय सुनाया, मैं इस तलवार से इस बालक को दो भागों में बांट दूंगा, दोनों एक एक टुकड़े को लेकर घर चले जाना। राजा के तलवार उठाने पर पहली स्त्री रोती हुई थोड़ा आगे आई और बोली, राजन रुकिए रुकिए, इस बच्चे को मत काटिए, या बच्चा इसी को दे दीजिए। यह कहते हुए उसने राजा के हाथ से जबरदस्ती तलवार छीनकर दूर फेंक दिया।
राजा संतुष्ट हो गया। उसने कहा, कोई भी माँ अपने बेटे की मृत्यु नहीं देख सकती। यही बालक की वास्तविक माता है। उसने सेवक को आदेश दिया, इसे या बालक तुरंत सौंप दो। बालक उसकी गोद में जाते ही चुप हो गया। राजा ने दूसरी स्त्री को कारावास में ले जाने का आदेश दिया। न्यायप्रिय राजा की जय हो। इस जय जयकार से संपूर्ण सभा भवन गूंज उठा। धन्यवाद। अभी आप सुन रहे थे शिवदत्त पांडे की लिखी कहानी मातृ हृदय।